रविवार को बर्डी के फुटपात पर दुकान लगाने वालों पर कारवाई करते हुए परिवहन विभाग के पथक ने फुटपात पर मस्क बेचने वाले एक व्यक्ति से 500 रुपए का चालान फड़ा जब परिवहन विभाग के कर्मिचारी से नोटिस दिखाओ पूछा गया तब मनपा प्रशासन से पूछो ऐसा जवाब दिया गया आसपास के लोगों ने इस पर घुसा जताया और कहा मनपा अधिकारी सिर्फ तानाशा ही कर रहे है पिछले 6-7 महिनों से लॉक डाउन और कोरोना काल के चलते आमनागरिक घर में बैठा हुआ है सभी के रोजमर्रा के व्यापार ठब पड़े हैं कई लोगों ने अपना और अपने परिवार का पेट पालने के लिए जरूरत के हिसाब से अपने व्यवसाय बदल लिए उस पर भी यदि चालान की फटकार बैठे तो आम आदमी दिन भर में जितना कमाता नहीं उससे जादा चालान देने पर मजबूर हो गया है प्रशासन की मनमानी आम नागरी को पर ही चलती है बरडी में फुटपात पर मास्क बेचने वाले व्यक्ति से परिवहन विभाग ने 500 रुपे का जुर्माना वसूला है जब परिवहन विभाग से नोटिस दिखाने के लिए कहा गया तब उन्होंने मनपा प्रशासन से पूछो कहा और वहां से चले गए यहां सब देखकर आसपास के लोग आक्रोशित हो गए अधिकार नहीं है का यह देशा मदे आमाला दंदा करा था अधिकार नहीं है का प्रशासन आमजंता के लिए ही नियम और कानून बनाते हैं लेकिन प्रशासन के कुछ कर्मचारी इस तरह की मनमानी करते हैं और जंता का गुस्सा आला अफसर को देखना पड़ता है लोकडाउन काल में लोगों ने अपना रोजगार खोया जिससे उन पर भुकमरी की नौबत आई है लेकिन ऐसा कब तक चलेगा यहाँ प्रशन भी सामने आता है कब तक प्रशासन और देश में चल रहे अस्त विस्त कानून की मार आम जंता को ही सहनी पड़ेगी क्यामरा पर्शन राजकुमार महर के साथ दिपिका धनेश्वर, NBCN News नाखपूर